अगर आप एक advocate हो, या फिर एक lawyer हो, या फिर एक law student हो, आपको इस बात को गौर करना जरूरी है, कि क्या कभी आपने सोचा है, कि bar association को कोई election है, members को ही चुनने का election है, और lawyers के miss behavior के वज़े से female lawyers के साथ pushing कर रहे हो, miss behavior कर रहे हो, उसकी वज़े से ballot papers को फाड रहे हो, इन सारी बा rules है, ऐसा हुआ है, practically तो और पैसा हुआ है, साथी में भी Supreme Court ने इसी बात को ध्यान में रखते हुए, एक अपना strict, एक अपना order pass करा है, और अपने suggestion दिया है, कि ये कभी भी बार association का election होगा, तो ये rules को follow करना जरूरी है, तो Supreme Court ने बहुत गुस्से में एक बात बोली है, त पूरी वीडियो के अंदर मैं आपको सारी की सारी details जरूर बताऊंगा, और अगर आप एक advocate हो, तो आपको तो ये भाई बात जानना बहुत जारा जरूरी है, कभी भी आप भी in future election में vote डालने के लिए जाओगे, तो आप इस बातों को ध्यान में रखना जरूर, तो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मेरा नाम है यूश, अब देख रहें smart and legal guidance, अब आपके मन में भी कभी ना कभी एक बारी doubt आता ही है, कि मिझे judiciary के exams की तियारी करनी है, मैं एक law student हूँ, मेरे law graduate होने के बाद, direct मैं अपने judiciary के exams की तियारी करके, अपना exam देऊंगा, और exam को crack करूँगा, उसके लिए मुझे coaching center जाना पड़ेगा, online coaching कोन सी best रहेगी मेरे लिए, मुझे इसको पहचानना पड़ेगा, तो ये सारे doubts को clear करने के लिए unacademy, आप से भी लोगों के लिए, एक judiciary PCSJ की coaching का best platform लेकर आया है, जिसमे live interactive classes होती है, pose का आपको feature दिया जाता है, सा direct raise our hand की request भेजेगा, plus educators को, plus class के अंदर direct educator audio की मदद से, वो बच्चा और educator आपस में अपना doubts clear कर सकते हैं, साथ ही में आपका एक best feature ये वाला भी मुझे लगता है, कि आप कहीं भी और कभी भी classes ले सकते हो, आपकी कभी by chance live class मिस हो गई है, कोई बात नी, आप recorded classes देखिए, सा पर महीने, नया batch लेकर आते हैं, आपको T20 की test series भी करने के लिए मिलती है, free of cost, prices आपके screen के उपर show हो रहे हैं, 1 month, 3 month, 6 months, 12 months, 18 months और 24 months, आपको सबसे best बात ये है, कि मेरा code यूज करने पर SLG10 का, आपको 10% discount hand to hand मिल जाएगा, ऐसी opportunity हर किसी को नहीं मिलती है, तो आप लोग इस judiciary के plans को join करने का unacademy उपर जरू सोचेगा, सबसे पहली बात आती है, कि Gen 1 और regular law practitioner जितने भी है, सिर्फ उनी को ये अधिकार दिये जाएगा, किस बात का अधिकार दिये जाएगा, और ये statement किस behalf पे, किस बेनाहा पे मैं बोल रहा हूँ, सबसे पहली बात, Supreme Court ने बोला, कि बाई जो office bearers थे न, office bearers का मतलब क्यों होता है, बार association में काम करने वाले लोग, बार association के जो state bar council का, जो state bar association होता है, उसी के अंदर जो काम करने वाले जो offices होते हैं, उपर higher level के offices हो, senior offices हो, junior offices हो, etc. तो इनको चुनने के लिए अपने के election तो होता होगा, बिलकुल होता है, त लेकिन, लेकिन इसके अंदर जो है, cancel कर दिया गया, क्यों, क्योंकि जो भी advocates हैं, बहुत सारे जो most of the advocates है, most of the lawyers थे, वो बहुत जादा mis behavior कर रख रहे थे, rustic behavior था उनका, और उनका बहुत जादा breach भी करा गया, उन्होंने protocols को, और high court के premises में, वो सभी लोग entry कर रहे थे, महा इस bearers को चुनने के लिए, जो election conduct करवाया गया था, तो उसको cancel कर दिया गया, क्यों, क्योंकि high court की अपनी security के premises को लेकर ध्यान में रखते हुए, साथ ही में, इतिनी छोटी सी बात नहीं है, यहाँ आप लोग सो चल, अरे यार, केवल जो यहाँ पर drastic behavior थोड़ा दक्का मुक कर रहे हैं, उनको धक्का मुक्की कर रहे हैं, साथी में जो है, यहाँ पर mis behavior भी हुआ था, यहाँ पर 14 अगस्त 2021 किये मैं बात बता रहा हूँ, statement बता रहा हूँ, जो इतने सारी दिक्केते problem phase हुई थी, साथी में, एक lawyer का hand तक fracture हो गया था, इतने problem phase करी गयी थी, दूसरी बात यह, एक lawyer को direct heart attack भी आ गया था, जो अपने आप में कितनी बड़ी news है, यानि कि आप खुछ सोच सकते हो, कि उस premises के अंदर, वहाँ पर जहाँ पर election हो रहा होगा, वहाँ पर कितनी जादा rustic behavior रहा होगा, जो यह rustic behavior यूज करा गया है, court की statement की तरस से, I think so बिलको correct है, क क्यों, क्योंकि यहाँ पर आप इतना बुरा behavior रखोगे, ballot papers को followगे, जो भी lady lawyers है, आप उनके साथ mis behavior करोगे, और बहुत जादा problem face करोगे, तो यह बहुत गंदी news है, यह बहुत दिकार news है, इसी बात को ध्यान में रखते होए, जो court है, supreme court ने application को एक तरीके से सुना, इस matter क समझा, जाना, पहचाना, और बोला, कि माई, कोई भी बन्दा, genuine, कोई भी बन्दा, genuine advocate है, genuine law practitioner है, इसका मतलब यह है कि genuine practitioner तो सभी लोग होगे, मतलब सभी ने बार काउन से registration करा रखा होगा, सभी court में practice करने जाते होगे, लेकिन सब एक जहाँ पर election चल रहा है, उस court में practice सो है, vote में जितवाने के लिए, तो बाके सभी lawyers आकर जो है, voting बे आ जाते हैं, भली वो उस court के इंदर practice ना करते हो, लेकिन अपने बंदे को जितवाने के लिए, या थोड़ा सा कुछ भी misbehavior करने के लिए, बहुत सरा advocates आ जाएं, एक court के अंदर जहां पर वो practice में ना करते हो, तो बहुत जाएदा congested हो जाएगा, बहुत problem face करनी पड़ेंगे, तो इसी बात को ध्यान में रखते होए, एक line बोली है, must be elected by genuine voters, advocates, who are generally, regularly, regularly practicing in the high courts or their district court, इसका मतलब, आप जिस court के अंदर practice करते हो, या फिर आप कोई भी district court के अंदर, या high court के अंदर practice करते हो, तो regularly, genuinely, तो आप उसी court में allowed होगे, अपना election के अंदर vote डाले के लिए, आप किसी दूसरे जगा पे नहीं जा सकते, आप कोई दूसरे district में vote डाले नहीं जा सकते, आप कोई high court के अंदर vote डाले नहीं जा सकते, अगर आप वापे regularly, regularly जो है practice ना करते हो, तबी, एक clear statement उन्होंने बोल दिय cannot be allowed to hijack the system by participating in selecting bar members, ये विलकुछ सई statement बोली है, Supreme Court ने बहुत genuine statement बोली है, ये मेरे साथ से तो पहले से ही rule आ जाना चाहिए था, क्यों, Supreme Court ने साफ ये बोला है कि भाई, आप जिस court में practice नहीं करते हो, तो हम जो है, जो भार के lawyers आकर hijack हम कैसे करने देते, majority भार outsiders के आगई, और जो insiders है, वो actual में vote डालने ही ना आए, जो irregularly practice करते हैं, और वो vote डालने नहीं आए, और बहुत सारी majority आ गए, जो practice नहीं करते हैं, तो hijack किस की तरफ से होगा, भार के लोगों की तरफ से हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, majority लोग आ गए, तो भार के लोग अपने बंदा बिठा सकते हैं, नहीं बिठा सकते, अब इस case के अंदर जो बंदा regularly practice कर रहा है, उसका कोई majority case का है, होई नहीं पाएगा, तो उसकी वज़े से, Supreme Court ने साफ बोल दिया है, इस rule को follow करते होए, कि भाई, generally कोई बंदा advocate है, law practitioner है, जो regularly अपने court में practice कर रहा है, वो ये allowed होगा, election के अंदर अपना vote रालने के लिए, वो हम उसको भारक outsiders को hijack करने नहीं देंगे, बिल्कुल भी, साफ तोर पे, कड़े तोर पे, अब नया election जब होगा, जब नहीं dates आएंगी, तो ये rules को, ये protocols को follow करने के लिए बुला है, और इसके अंदर जो heart attack आया है, advocate को, या एक hand का fracture ह हुआ है, तो ये बहुत बड़ी situation मेरी नदाजर में, आपका viewpoint क्या होगा, तो आप मुझे comment box के अंदर अपना viewpoint जहूँ बताईएगा, क्या आप क्या सोचते हो, या फिर आपने भी कभी ऐसा कोई congested, या फिर आपने कोई ऐसा mis behavior face करा है, या कुछ भी आपने देखा है, course के guidance के नाम से, वीडियो को अप लाइक करेगा, शेर करेगा, और आपका कोई भी राउट आता है, आप अपना viewpoint बताना चाते हो, आप मुझे comment box के अंदर जरू बताईएगा, thank you, धन्यवाद